दोस्तों, आप तमाम लोग Gaurav Vallabh को तो जानते होंगे, हो सकता है शायद आप नहीं जानते होंगे, लेकिन आप उस शख्स को तो ज़रूर जानते होंगे जिसने Sambit Patra से कहा था कि बताइए 5 ट्रिलियन में कितना ज़ीरो होता है। अब तो शायद आपको याद आ रहा होगा, जिनका वीडियो सोशल मीडिया पे खूब वायरल हुआ, लोगों ने Sambit Patra का मजाक भी बनाया कि देखिए देखिए इन्हें 5 ट्रिलियन में कितना ज़ीरो होता है ये भी नहीं मालूम। वैसे तो अगर बात की जाए किसी से आप अचानक से ये चीज़ पूछ देते हैं तो जनरली ऐसा होता है कि आदमी नहीं भी बता सकता है, लेकिन खैर वो वीडियो सोशल मीडिया पे खूब वायरल हुआ। असल में वायरल इसलिए हुआ क्योंकि बार-बार Sambit Patra जी 5 ट्रिलियन 5 ट्रिलियन कह रहे थे, तो उन्होंने पूछ दिया कि कितना ज़ीरो होता है। ये खूब वायरल हुआ। बाद में लोगों ने ये बात कही कि देखिए Congress में कितना अच्छा कार्यकर्ता है जो ज़बरदस्त तरीके से जवाब देता है। लेकिन वो जवाब देने वाले जो नेताजी थे, अब उन्होंने Congress पार्टी को रिज़ाइन दे दिया है और आज वो आज ही रिज़ाइन दिया था। लोगों को लगा कि चलो हो सकता है राजनीति से उनका भरोसा उठ गया हो, लेकिन राजनीति से भरोसा नहीं उठा था। उनको असल में कहीं और जाना था और पार्टी से रिजिग्नेशन देने के चंद घंटे पहले साहब जो हैं वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए हैं। ये चेहरा आप देख रहे हैं, BJP में ये शामिल हो गए हैं, भारतीय जनता पार्टी के अब ये नेता बन चुके हैं। अब सवाल ये उठता है कि जब Sambit Patra जी के साथ गौरव जी साथ में होंगे तब कितना मज़ा आएगा। सोचिए कितना ज़्यादा मज़ा आएगा कि एक नेता जो दूसरे नेता को इस तरह से डिबेट में झाड़ रहा था, वो अब एक साथ एक कुर्सी पर बैठ करके कहेगा कि हम दोनों ही ज्ञानी हैं, बाकी जितनी पार्टी के जितने नेता हैं वो अज्ञानी हैं और इसी वजह से हम लोग जो हैं वो BJP में बैठे हुए हैं। इन्होंने जो रीज़न दिए हैं पार्टी छोड़ने के वो भी बड़े मज़ेदार। 3 रीज़न इन्होंने दिया है। उन 3 रीज़न को अगर समझे, 3, अ, रीज़न तो दिया ही है, साथ ही साथ उन्होंने जो बात कही है उस पर भी चर्चा करेंगे। Congress से हमारी कोई ख़ास सहानुभूति नहीं है, हम ये खबर बता रहे हैं, आगे आपको बताएँगे कि Congress का ये हाल हो भी क्यों रहा है। चलिए बताते हैं। पहली बात तो इनका लेटर आपको दिखा देते हैं ताकि आपको, अ, समझ में आ जाए कि क्या-क्या बातें जो हैं इनके द्वारा कही गई है। ये Gaurav Vallabh जी हैं और ये आज रिजाइन देने के बाद ये पार्टी ऑफिस में पहुंचे थे BJP में, तो उनके बाद BJP के नेताओं को इन्होंने गले से लगाया और अच्छी बात है ये गले से लगाएं क्योंकि, अ, जब लगाना ही था पहले ही लगाना था, लेकिन चुनाव से पहले इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि थोड़ा सा ये डॉक्टर, अ, प्रोफेसर हैं, ये प्रोफेसर गौ-, Gaurav Vallabh जी, आप तमाम लोग इन्हें जानते हैं। Congress पार्टी आज जिस प्रकार से दिशाहीन होकर आगे बढ़ रही है उसमें मैं खुद को सहज महसूस नहीं कर पा रहा हूँ। मैं ना तो सनातन विरोधी नारे लगा सकता हूँ और ना ही सुबह शाम देश के लिए वेल्थ क्रिएटर्स को गाली दे सकता हूँ। इसलिए मैं Congress पार्टी के सभी पदों व प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा देता हूँ। देखिए इन्होंने जो मुख्य बातें की वो क्या-क्या कही है। इन्होंने कहा है कि पार्टी जो है वो दिशाहीन हो गई है, दिशाहीन है, खुद को सहज महसूस नहीं कर पा रहा हूँ। क्यों नहीं कर पा रहा हूँ? क्योंकि सनातन वि-, विरोधी नारे नहीं लगा सकता हूँ। अब सनातन विरोधी नारे कौन से नारे, नारे की बात कर रहे हैं? कौन सा नारा कह रहा है Congress की भैया ये नारा मतलब, मतलब ऐसा नारा लगाओ जैसे सनातन विरोधी नारा लगाने के लिए। अब हिंदू मुर्दाबाद तो कहेंगे नहीं, या श्री राम जी मुर्दाबाद तो नारा लगवा नहीं रहे हैं, तो फिर ऐसा कौन सा नारा लगवाया जा रहा है? Gaurav Vallabh जी को शायद इसके बारे में जानकारी देनी चाहिए थी। आगे है कि और ना ही सुबह शाम देश के लिए देश के वेल्थ क्रिएटर्स को गाली दे सकता हूँ, यानी कि इनका कहना है कि Congress पार्टी जो खास करके अंबानी अडानी पर बोलती है, उन्हें गाली तो कोई नहीं दे रहा है, हिसाब मांगती है, उसके बारे में इनका कहना है कि हमसे नहीं हो सकता है, हम हेल्थ क्रिएटर्स को गाली नहीं दे सकते हैं। चलिए भाई, बड़ी अच्छी बात है, बड़े बहुत जल्द जल्दी में इनका जो है वो दिल जो है वो जाग उठा है। यही वो नेता हैं जो 2000 आज से कुछ साल पहले तक ये कहते थे, कुछ महीने पहले तक ये कहते थे कि राहुल गांधी हमारे नेता हैं, वही हमारे नेता हैं। उसके बाद ये कहते थे कि पार्टी वो लोग छोड़ रहे हैं जिन्हें लगता था कि हमें राज्यसभा सीट मिल जाएगा, लेकिन जब नहीं मिला तो पाँच पाँच पन्नों में रिजिग्नेशन दे दिया। इन्होंने दो पन्ने में रिजिग्नेशन दिया है, शायद इन्हें लगा हो कि हमें भी राज्यसभा सीट नहीं मिला या और भी कुछ वजह हो सकती है। वजह तो खैर समझ में आती है रिजिग्नेशन देने में। अब इनका लेटर पढ़ते हैं, लेटर पूरा नहीं पढ़ करके आपको हम बहुत आराम से कुछ जो बातें हैं वो बता देते हैं। जैसे धर्म के बारे में ये लिखते हैं कि अयोध्या में प्रभु श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा में कांग्रेस पार्टी के स्टैंड से मैं परेशान हूं, मतलब मैं जन्म से हिंदू हूं और कर्म से शिक्षक हूं। पार्टी के इस स्टैंड ने मुझे हमेशा असहज किया, परेशान किया। पार्टी व गठबंधन से जुड़े कई लोग सनातन के विरोध में बोलते हैं और पार्टी का उस पर चुप रहना उसे मौन स्वीकृति देने जैसा है। ठीक है, एक पॉइंट इनका ये मान लेते हैं, है ना, पहला पॉइंट ये मान लेते हैं। अब दूसरा पॉइंट अगर देखेंगे, राष्ट्रीय प्रवक्ता बनाया, कई मुद्दों पर पार्टी व पक्ष दमदार तरीके से देश की महान जनता की समझ रखा, लेकिन पिछले कुछ दिनों से पार्टी के स्टैंड से असहज महसूस कर रहा हूं। इन्होंने ये बातें बताई है। आगे ये कहते हैं, इसमें इसमें मेरे जैसे कार्यकर्ता हतोत्साहित होता है, बड़े नेता और जमीनी कार्यकर्ता के बीच के द्वारा पाट, आ, पाटना बेहद कठिन है, जो कि राजनीतिक रूप से जरूरी है। जब तक कार्यकर्ता अपने नेता को डायरेक्ट सुझाव नहीं दे सकते तब तक किसी भी प्रकार का सकारात्मक परिवर्तन संभव नहीं है। तो एक तो इनका राम मंदिर वाला है, दूसरा जो है इनका वो है राम मंदिर के अलावा अगर बात करें तो दूसरी जो परेशानी इन्हें लगती है वो ये है कि कार्यकर्ता जो हैं वो उन्हें उनका आदर सम्मान नहीं हो रहा है, कार्यकर्ता एक नहीं है। दो दूसरा पॉइंट है। बाकी तीसरा अगर लेटर पढ़ेंगे तो इसमें आप देखेंगे इन दिनों पार्टी गलत दिशा में आगे बढ़ रही है। एक और हम जाति आधारित जनगणना की बात करते हैं, वही दूसरी ओर संपूर्ण हिंदू समाज के विरोधी नजर आ रहे हैं। यह कार्यशैली जनता के बीच पार्टी को एक खास विशेष, अब देखिए, एक खास धर्म विशेष के ही हिमायती होने का भ्रामक संदेश दे रही है। यानी कि अब इनका कहना है कि कांग्रेस जो है, तीसरा पॉइंट है कि कांग्रेस जो है वो एक खास धर्म की पार्टी बन गई है, ये इनका कहना है। और इसी वजह से इनको लगता है कि आर्थिक मामलों में वर्तमान समय में कांग्रेस का स्टैंड हमेशा देश के वेल्थ क्रिएटर्स को नीचा दिखाने का रहा है, उन्होंने गाली देने का रहा है। आज हम उनके आर्थिक उदारीकरण, निजीकरण व वैश्वीकरण नीतियों के खिलाफ हो पाए हो गए हैं, जिसके जिसको देश में लागू कराने का पूर्व श्रेय दुनिया ने हमें दिया है। देश में होने वाले निवेश पर पार्टी का नजरिया हमेशा सकारात्मक रहा। क्या हमारे देश में बिजनेस करके पैसा कमाना गलत है? यानी कि ये प्राइवेटाइजेशन, उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण के बारे में बात कर रहे हैं। एक इनकी ये भी पॉइंट है। चौथा पॉइंट ये है, महोदय, जब मैंने पार्टी की सदस्यता ग्रहण की थी उस वक्त मेरा आ, जो ध्येय सिर्फ यही था कि आर्थिक मामलों में अपनी योग्यता व क्षमता को का देश हित में इस्तेमाल करूंगा। हम सत्ता से भले सत्ता में भले नहीं है, लेकिन आप अपने मैनिफेस्टो से लेकर अन्य जगहों पर देश हित में पार्टी और आर्थिक नीति निर्धारण को बेहतर तरीके से प्रस्तुत कर सकते हैं थे, लेकिन पार्टी स्तर पर यह प्रयास नहीं किया गया, जो मेरे जैसे आर्थिक मामलों के जानकार व्यक्ति के लिए किसी घुटन से कम नहीं है। आर्थिक जानकारी काफी है इनके, आप जानते हैं, प्रोफेसर ऑफ फाइनेंस हैं, सर्टिफाइड फाइनेंशियल रिस्क मैनेजर रह चुके हैं यूएसए से, आ, उसके बाद fellow Lok Sabha chartered account CA भी हैं, कंपनी सेक्रेटरी आप देख सकते हैं, पीएचडी।
उसके बाद एम कॉम, तो काफ़ी पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, लेकिन ज़्यादा पढ़ा लिखा व्यक्ति होना जो है और BJP में रहना ये थोड़ा सा अलग मामला दिखाता है। खैर, पार्टी आज जिस प्रकार से देश दिशाहीन होकर आगे बढ़ रही है उसमें मैं खुद को सहज महसूस नहीं कर पा रहा हूं और इसीलिए मैं पार्टी से रिजिग्नेशन देता हूं। असल बात यह है कि मैं BJP ज्वाइन करना चाहता हूं, इसलिए रिजाइन दे रहा हूं और अगले कुछ घंटे में BJP ज्वाइन करूंगा और BJP ज्वाइन कर लिया है। असल में ये बात लिखना थोड़ा सा ये नीचे भूल गए थे। चलिए, मतलब BJP एकदम सही ही सही दिशा में है, दिशाहीन ये है। अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा Congress के बारे में और इनके इस वैलिड पॉइंट के बारे में। देखिए, पहला पॉइंट, कार्यकर्ताओं के बीच कार्यकर्ताओं का सम्मान नहीं है, कार्यकर्ताओं को लेकर के Congress पार्टी सही तरीके से काम नहीं करती है, ये बिल्कुल सही बात है। चाहे सचिन पायलट का मामला हो, अशोक गहलोत का मामला हो, बिहार में आप देख लीजिए अभी रिसेंटली पप्पू यादव को टिकट नहीं मिला, जबकि कार्यकर्ता क्या चाहते हैं, कई सारी Congress की सीट्स पर भी Congress चुनाव नहीं लड़ रही है, गठबंधन के चक्कर में, आरजेडी के चक्कर में साथ में मिलकर के क्या हालात हैं ये आप तमाम लोग देख रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है। पहला पॉइंट इनका बेहद वैलिड है। दूसरा पॉइंट देख लेते हैं कि ये कहते हैं कि धर्म वाली बात अयोध्या में, यार ये तो सिंपल सी बात थी कि Congress ने अयोध्या में जो प्राण प्रतिष्ठा हुआ उसमें वो क्यों नहीं शामिल हुए। इसके पीछे की सबसे वैलिड रीजन अगर बताई जाए तो वो ये कि ये एक धार्मिक प्रोग्राम सम्मेलन नहीं था, बल्कि ये एक राजनीतिक सम्मेलन बन चुका था, जिसमें आपने देखा था कि पहले दिन जब सम्मेलन हुआ प्राण प्रतिष्ठा, तो वहां पर आम लोग नहीं थे, तमाम पॉलिटिकल लोग थे, फिल्मी दुनिया थी, वो तमाम लोग थे जो BJP समर्थक थे। BJP को वहां से वोट बैंक बनाने की, BJP ने वहां से वोट बैंक बनाने की कोशिश की और उसमें वो थोड़े बहुत कामयाबी दिखाई दी कि पूरी तरीके से वो मंच जो है एक पॉलिटिकल मंच बन करके रह गया था और यही वजह थी कि Congress ने उसका जो है विरोध किया। इसमें किसी ने ये नहीं कहा कि भैया हमें राम से दिक्कत है। हाँ, इसमें कोई शक नहीं है कि राम मंदिर जिस जगह बनी वो बाबरी मस्जिद की जगह थी जिसे शहीद किया गया उन्नीस सौ बानवे में। आप तमाम लोग इस बात को जानते हैं, इस बात से खूब वाकिफ हैं और आप इस बात को भी मानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने यह बात कही थी कि वो राम जन्मभूमि है। ये बात किसी भी तरह से साबित नहीं हुई थी किसी भी प्रूफ के आधार पर। हाँ, लेकिन आस्था के नाम पर वो जमीन जो है हिंदू पक्ष को दे दिया गया, जिसके बाद वहां पर मंदिर बनाई गई। और इसका Congress ने विरोध इस तरह से किया था कि देखिए हम इस पॉलिटिकल इवेंट का हिस्सा नहीं बनना चाहते हैं, किसी ने राम को गाली नहीं दी, किसी ने हिंदू धर्म को गाली नहीं दी, सनातन धर्म को गाली नहीं दी। लेकिन प्रोफेसर साहब को अब ऐसा लगने लगा है जब उन्हें लगा कि हम BJP में जा सकते हैं। तीसरा पॉइंट इन्होंने बताया वही हेल्थ क्रिएटर्स वाली बात। तो ऑब्वियस सी बात है यार, अडानी अंबानी की बात जब होती है, जब देश में एक परसेंट व्यक्ति के पास उतना पैसा नहीं होता जितना अंठानवे परसेंट, मतलब जितना पैसा एक प्रतिशत लोगों के पास है उतना अंठानवे प्रतिशत लोगों के पास जब नहीं होता है, नब्बे प्रतिशत लोगों के पास नहीं होता है, तो वेल्थ क्रिएटर्स पे सवाल उठाना कोई गलत नहीं है। आप तमाम लोग जानते हैं कि अडानी अंबानी की नीतियों के बारे में इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए भी आपने देखा कि किस तरह से अंबानी की कुछ कंपनीज ने, उसके बाद अडानी की कुछ कंपनीज ने जो है जो उनके साथ काम करती है, उन कंपनीज ने किस तरह से BJP को चंदा देने का काम किया। और इससे पहले पीएम मोदी केयर फंड रहा है, पीएम केयर फंड रहा है, उसमें न जाने कौन कितना पैसा दे चुके होंगे। तो इन सब चीज़ों पे सवाल खड़ा करना किसी भी तरह से गलत नहीं है। ये वही प्रोफेसर साहब हैं जो पूर्व में अपनी प्रोफेसरी दिखा करके ये बताने की कोशिश कर रहे थे कि किस तरह से विदेश, विदेशी जो रिपोर्ट्स हिंडनबर्ग के रिपोर्ट आते हैं तो उस रिपोर्ट के तहत कैसे अडानी जो है उन्होंने घोटाला किया है या उनके ऊपर क्या कुछ हुआ है, ये तमाम चीज़ें प्रोफेसर साहब पहले भी कहते थे। हालांकि प्रोफेसर साहब ज़मीनी स्तर के नेता नहीं थे, उनका एक भाषण वायरल हुआ था Sambit Patra का, इसी वजह से वो ये कह रहे थे। अब आते हैं तीसरा पॉइंट जो कि बेहद ज़बरदस्त है, वो है कि खास धर्म विशेष की ही हिमायती होने का भ्रामक संदेश दे रही है। असल में इनको लिखना था कि मुसलमान मुसलमान धर्म की बात, इस्लाम धर्म के जो लोग हैं वो ऐसा करते हैं, बाकी और कौन सा धर्म होगा जिसके लिए ऐसी बातें ये कहेंगे। हिंदू धर्म के लिए कह नहीं सकते क्योंकि उसका तो विरोधी बता चुके हैं पार्टी को, बचा मुसलमान। तो चलते हैं, देखते हैं। कल परसों एक नेता परसों ही एक नेता को शामिल किया गया इस पार्टी में जिनका नाम है अजय निषाद, बिहार से ताल्लुक रखते हैं, मुजफ्फरपुर सीट से उन्हें टिकट दिया जा रहा है। वो खुद मौजूदा सांसद थे भाजपा में, उन्होंने पलटी मारी और चले गए Congress में। अजय निषाद जी कहते थे कि मुसलमान जो है मदरसा को सबसे पहले बंद कर देना चाहिए क्योंकि मदरसा में पढ़ने वाले लोग पंक्चर बनाते हैं, उससे ज़्यादा वो कुछ कर नहीं सकते, देश हित में कोई काम नहीं कर सकते। दूसरी बात इन्होंने कही थी कि तबलीगी जमात वाले से उसी तरह से आ, मुकाबला करना चाहिए जैसे हम लोग आतंकवादियों से मुकाबला करते हैं, वो लोग आतंकियों जैसा काम किया उन्होंने कोरोना काल में। तो इस तरह से मुस्लिम विरोधी लोगों को Congress पार्टी अपने में शामिल कर रही है और उस Congress पर गौरव जी ये इल्जाम लगा के चले जा रहे हैं कि ये एक धर्म विशेष की पार्टी रह गई। पूरे देश में अभी टिकट दिया Congress ने। आप बताइए कि जातीय जनगणना की बात गौरव जी कर रहे हैं, क्या गौरव जी ये बता सकते हैं कि जातीय जनगणना के हिसाब से क्या मुसलमानों को Congress पार्टी ने टिकट दी या किसी सेकुलर दल ने दिया? नहीं दिया। लेकिन इसके बावजूद ये आरोप लगा करके खुद को साफ सुथरा बनाने की कोशिश करके पार्टी से निकलना चाह रहे थे, लेकिन गए कहां? गए उसी भाजपा में जिसे दिन रात कोसते थे और अब कहेंगे जा करके कि भैया भारतीय जनता पार्टी से अच्छी तो कोई पार्टी ही नहीं है। तो ये असल में इन लोगों की हकीकत है, इन लोगों की सच्चाई है। कब कब कौन पार्टी छोड़ दे इसका कोई अंदाजा नहीं है। इसलिए मैं हमेशा कहता हूं हर एंटी BJP व्यक्ति जरूरी नहीं है कि वो बहुत बेहतरीन हो, वरना अभी आपने रिसेंटली देखा कि एक हमारे देश के रेसलर थे, वो Congress पार्टी में शामिल थे, भारत जोड़ो यात्रा में खूब घूम रहे थे rahulgandhi के साथ, और अचानक देर रात तक जो है वो Congress के खिलाफ, मतलब BJP के खिलाफ लिख रहे थे, मोदी जी के खिलाफ जो है रिट्वीट कर रहे थे, और सुबह कहते हैं कि हम जब रात में सो गए और सुबह उठे तो हमें लगा कि हम गलत प्लेटफॉर्म पर हैं और इसलिए हम भाजपा ज्वाइन कर ले रहे हैं। गजब है, दिन रात भाजपा को कोसते हैं और सुबह में आपको ये अंदाजा होता है। मतलब साफ है कि अब लगता है कल आपकी भी नींद लग गई थी और सुबह देखा तो गले में भाजपा का पट्टा लटक गया। ये श्याम मीरा सिंह ने लिखा है और आ, बातें जो है अब आप देख सकते हैं सोशल मीडिया पे किस तरह से बातें चल रही है और ये तमाम लोग जो हैं वो यही कह रहे हैं। गौरव ये बता चेक में कितना जीरो है। Congress ने ना तो कभी सनातन विरोधी नारे लगाए हैं, ना असली वेल्थ क्रिएटर्स को गाली दी है। जब दो दो बार चुनाव हार गए और लगा कि अब दाल नहीं गलेगी तो चल दिए झोला उठाकर। Sambit Patra को जीरो गिनवाते गिनवाते खुद ही जीरो हो गए हैं आप, ये बात कही जा रही है। अर्थव्यवस्था को समझने वाले प्रोफेसर Gaurav Vallabh जी अब भाजपा में चले गए हैं और इन्हें भाजपा से प्रेम हो गया है। अब आप देख सकते हैं और ये BJP में अब शामिल हो चुके हैं। तीन चार बातें जो इन्होंने मुख्यतः की थी वो हमने आपको बता दी, जो रीज़न इन्होंने दिए थे। तो ये है असल में सच्चाई, ये है असल में इन लोगों की हकीकत, कभी कुछ कभी कुछ। और ये आप देख सकते हैं कि इन्होंने जो है भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर लिया है, जिसकी आप तस्वीरें देख सकते हैं। और ये आप लाइव तस्वीर जो है देख पा रहे हैं BJP ज्वाइन करने के बाद इनकी ये तस्वीर है। तो इस तरह से इन्होंने पार्टी ज्वाइन कर लिया है और अपने गले पर BJP का झंडा जो है अब लटका लिया है। कभी BJP के खिलाफ जम करके बोलने वाले नेता Gaurav Vallabh जी अब जो है वो पूरी तरीके से कहा जा सकता है कि भाजपाई हो गए हैं। इस फोटो में आपको एक यूनिक चीज़ दिख रही होगी, वो है इन साहब का चेहरा। आप इन साहब के चेहरे में आधा Sambit Patra को भी देख रहे होंगे। ये एडिट करके इस तस्वीर को जो है साझा किया गया था, तो उसे हमने आपको दिखाया है कि प्रोफेसर साहब जो है अब इस पार्टी में शामिल हो गए हैं। अब आपको थोड़ा सा याद दिलाने के लिए हम दिखा देते हैं, उसके बाद आपसे विदा लेते हैं। ये वीडियो आपको देखना चाहिए।
संबित भैया पाँच ट्रिलियन में कितने जीरो होते हैं बताना, बताओ ना।
बताता हूँ, बताता हूँ, बताता हूँ।
नहीं बताओ ना आज दर्शकों को बता दो।
आप बैठो, मैं आप
आप पाँच ट्रिलियन की बात कर रहे हो, बताओ पाँच ट्रिलियन में कितने जीरो।
बत, बताता हूँ, बताता हूँ। आप सुनो, अरे सुनो, सुनो ना, ठीक,
आज बताओ आईबीपी न्यूज के दर्शकों को Sambit Patra जी का ज्ञान, पाँच ट्रिलियन में कितने जीरो होते हैं?
चलिए, आपने सवाल पूछा ना, आपने सवाल पूछा, जवाब देता हूँ ना, मैं जवाब देता हूँ।
ये ऐसी बातें मैं, मैं जवाब, मैं आपको, आप मोबाइल भी देख लेना और जवाब भी दे देना।
हाँ, जवाब नहीं, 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 मैं जवाब देता हूँ। पांच ट्रिलियन में कितने जीरो होते हैं, मैं जवाब दूँ।
ये, ये मैं, मैं, मैं बता अरे भाई देखिए, ये हो गया ना, ये देख लिया, ये देख लिया आपने।
पहले ये rahulgandhi से पूछ के आओ मेरे भाई, कितने जीरो होते।
मैंने इनसे इनका, इनका ज्ञान आपने देखा, इनका, इनका ज्ञान देख लिया आपने। पांच ट्रिलियन, पांच ट्रिलियन, जीरो नहीं पता पांच ट्रिलियन में कितने होते हैं, बता दे तो मेरा चैलेंज है इनको आज। पांच ट्रिलियन में कितने जीरो होते हैं?
चलिए आप ही बता दीजिए, आप ही बता दीजिए।
बारह, बारह, ten to the power ten to the power twelve.
बारह होते हैं।
और जीरो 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 कितने होते हैं? Ten to the power twelve trillion होते हैं, ten to the power nine billion होते हैं, ten to the power six million होते हैं। टेन टू द पावर ट्वेल्व भूल गए, याद रखो।
तो दोस्तों अब जो है Gaurav Vallabh जी भाजपा में चले गए हैं और इनके ज्ञान पे सवाल उठा रहे थे Sambit Patra के। तो अब Sambit Patra के साथ बैठेंगे और Sambit Patra को ज्ञान देंगे। हो सकता है शायद इसलिए भी पार्टी में गए हों BJP में कि तमाम नेताओं को कितना, लाख में, कितने करोड़ में, कितने अरब में कितना जीरो होता है, ये जो है वो सिखाने का काम करेंगे। तो ये है Gaurav Vallabh जी की कहानी, जिन्होंने आज भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर लिया है। कुछ देर पहले Congress पार्टी को अलविदा कहा, ये कह करके कि Congress में रह करके घुटन महसूस हो रही है। आप तमाम लोग इस पूरे प्रकरण पर क्या कुछ सोचते हैं, अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिए।